नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज की हमारी नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम आगे के करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। पिछली दो क्लासों में हमने करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा की थी। आइए देखते हैं आगे के करेंट अफेयर्स क्या-क्या तथ्य सामने आए हैं। तो पहला है, मध्य प्रदेश को मोस्ट Film फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड मिला है। यानी मध्य प्रदेश जो है इसे अवार्ड मिला है किसका? मोस्ट Film फ्रेंडली, यानी Film जो फिल्मों की शूटिंग होती है यहाँ पे मध्य प्रदेश में, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। तो इसमें मध्य प्रदेश को सिक्सटी एटवें यानी अड़सठवें इससे अवार्ड से सम्मानित किया गया है। सिक्सटी एटवें नेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। नेशनल Film अवार्ड में मोस्ट फ्रेंडली स्टेट का अवार्ड दिया गया है। मध्य प्रदेश को यह अवार्ड दो हज़ार सत्रह में भी अवार्ड यह मिल चुका है। तो इसे अभी दो हज़ार बाईस में मिला है और दो हज़ार सत्रह में से पहले मिल चुका था। तो ये दो बार इसे मिला है, दो हज़ार सत्रह में और दो हज़ार बाईस में। अगला जो है, बुरहानपुर देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बना है। तो बुरहानपुर जो जिला है, यह यहाँ क्या हुआ है कि केंद्र सरकार को महत्वाकांक्षी योजना, जो केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना थी जल जीवन मिशन के तहत हर घर में नल जल में पेय नल जल में पेयजल पहुंचाने, प्रत्येक ऐसी एक केंद्र सरकार की योजना चल, केंद्र सरकार ने योजना चलाई है कि जितने भी नल हैं उनमें हम जल पहुंचाएंगे, यानी हर ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसमें नल होगा और नल में जल नहीं होगा। तो ये इस तरीके की योजना चलाई है। तो इसके इस मामले में मध्य प्रदेश का बुरहानपुर जो है वो देश का पहला ऐसा जिला बना है जहां पर हर घर में ये पहुंच गया है पानी। तो जिले की एक सौ सड़सठ यानी एक सौ सड़सठ ग्राम पंचायतों के एक लाख से ज़्यादा परिवारों को सहजता से शुद्ध पेयजल उपलब्ध हो रहा है। तो बुरहानपुर ने इस मामले में अच्छा नाम कमाया है। आगे देखते हैं तो है भोपाल में युवा महापंचायत का आयोजन। तो भोपाल में युवा महापंचायत का आयोजन हुआ है। चंद्रशेखर आज़ाद की एक सौ सोलहवीं, चंद्रशेखर आज़ाद की कितनी भी एक सौ सोलहवीं जो ये हुई है क्या, चंद्रशेखर आज़ाद की जयंती एक सौ सोलहवीं पर मध्य प्रदेश सरकार द्वारा भोपाल के रविंद्र भवन में तेईस और तेईस और चौबीस जुलाई को, तेईस और चौबीस जुलाई को युवा महापंचायत का आयोजन किया गया है, जिसका शुभारंभ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह के द्वारा किया गया है। शिवराज सिंह के द्वारा इसका क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है। अगला है mega leather park. Mega leather park जो है वो मध्य प्रदेश सरकार के प्रदेश में एक लेदर पार्क लगाने जा रही है। मध्य प्रदेश सरकार जो है एक लेदर पार्क स्थापित करेगी मध्य प्रदेश में। सरकार ने पार्क के लिए देवास जिले के पास सीतापुर गांव में जमीन देखी है और ढाई सौ एकड़ के इस क्षेत्र में लग, लगने वाले इस पार्क में कम से कम दो हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश हो सकता है। अगला है पहला sport injury centre. Sport injury centre जो है ये भोपाल में हमीदिया अस्पताल में प्रदेश का पहला Sport इंजरी सेंटर का निर्माण किया जाना है। इंजरी सेंटर ये होता है दोस्तों कि किसी भी खिलाड़ी जो होते हैं, स्पोर्ट्स खिलाड़ी होते हैं, उनको अगर खेल खेलते समय कोई इंटरनल इंजरी हो जाती है जॉइंट्स में, तो उसके लिए एक स्पोर्ट्स सेंटर बनाया जाएगा ताकि इंजरी जो भी होती है तो उसका ट्रीटमेंट किया जा सके। इस सेंटर के लिए जीएमसी प्रबंधन ने दो पीजी सीटों के लिए आवेदन किया है। पीजी सीट मिलने के बाद यहाँ स्पोर्ट्स मेडिसिन कोर्स भी शुरू हो जाएगा और Sport इंजरी सेंटर भी हो रहा है तो वहाँ पे इसलिए ये खास हो जाता है। अगला जो है वो है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में मध्य प्रदेश तेरहवें स्थान पर। तो इंडिया इनोवेशन जो इंडेक्स आया उसमें मध्य प्रदेश का तेरहवां स्थान आया है। 21 जुलाई 2022 में देश को नीति आयोग के उपाध्यक्ष सुमन बेरी के द्वारा जारी इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में 2022 में 17 प्रमुख राज्यों में मध्य प्रदेश तेरहवें स्थान पर आया है। तो इंडिया इनोवे-, इनोवेशन इंडेक्स में टोटल कितने राज्य भाग लेते हैं? तो 17 राज्यों ने भाग लिया और इंडिया का नंबर कितना है? तेरहवां नंबर आया। पहले नंबर पर शायद कर्नाटक आया है, पहले नंबर पर कर्नाटक है, यानी कर्नाटक का जो नंबर है कर्नाटक का पहला नंबर आया है। और अंतिम नंबर पर जो आया है वो है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ जो है इसका अंतिम नंबर आया है, छत्तीसगढ़ का अंतिम नंबर और कर्नाटक का फर्स्ट। तो कर्नाटक प्रथम नंबर पे आया है इंडिया इनोवेशन सेंटर में, आप याद रखें। और जो ये सत्रहवां जो नंबर आया है वो आया है छत्तीसगढ़ का। मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो मध्य प्रदेश का है तेरहवां स्थान, तो आप ये याद रखें। आगे देखते हैं, आगे देखते हैं कि शिवपुरी जिले में करेरा अभ्यारण्य को, शिवपुरी जिले के करेरा अभ्यारण्य को डिनोटिफाइड किया गया है। शिवपुरी जिले में करेरा अभ्यारण्य है, आपको पता है कि मध्य प्रदेश में 23 से अधिक अभ्यारण्य है। तो शिवपुरी जिला का कौन सा अभ्यारण्य है? करेरा अभ्यारण्य। शिवपुरी जिले का करेरा अभ्यारण्य में क्या किया गया है? इसको डिनोटिफाइड कर दिया है। अब देखते हैं इसमें राज्य शासन ने भारत सरकार से प्राप्त स्वीकृति के बाद एक और महत्वपूर्ण अधिसूचना जारी करते हुए शिवपुरी जिले के करेरा में 202.21 वर्ग किलोमीटर में बने वन्य प्राणी अभ्यारण्य को समाप्त कर दिया। यानी जो ये अभ्यारण्य था ये अभ्यारण्य की श्रेणी से हट गया है शिवपुरी का करेरा अभ्यारण्य। यहाँ पर इस अभ्यारण्य का गठन 1981 यानी 1981 में इस अभ्यारण्य का गठन किया गया था। यहाँ पर क्या हो रहा था, सोन चिड़िया जो होती है उसका संरक्षण किया जा रहा था, क्योंकि सोन चिड़िया अब देखने को कम मिल रही थी, विलुप्त प्रजाति की श्रेणी में कौन आ गई थी, सोन चिड़िया। तो इसलिए उन्नीस सौ इक्यासी में सोन चिड़िया का यहाँ संरक्षण किया गया था। अब लेकिन वर्तमान में ये करेरा अभ्यारण्य को क्या कर दिया है, समाप्त कर दिया है और मध्य प्रदेश में एक अभ्यारण्य की संख्या कम हो गई है। आगे देखते हैं तो नशा मुक्ति अभियान में मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान। तो मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान आया है नशा मुक्ति अभियान में। तो इसमें क्या हुआ है कि केंद्रीय सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा कराई गई ग्रेडिंग में मध्य प्रदेश नशा मुक्ति अभियान में देश, देश में पहले नंबर पर आया है। वहीं मध्य प्रदेश के दतिया जिले को देश में पहला नंबर मिला है, यानी मध्य प्रदेश का जो दतिया जिला है उसको देश में पहला स्थान मिला है। यानी जिलों की बात की जाए तो सबसे नंबर वन पे पूरे देश में आया है दतिया जिला। और अगर राज्य की बात की जाए कि कौन सा राज्य अव्वल आया है तो मध्य प्रदेश राज्य, इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो आप इसे याद रखें। आगे देखते हैं सिवनी जिले में नया कर्माझिरी अभ्यारण्य। अब एक अभ्यारण्य जो अभी हमने देखा कि अभी जो खत्म हो गया है, कौन सा, इसका अपना शिवपुरी जिले का जो करेरा अभ्यारण्य था वो समाप्त हो गया है, लेकिन एक नया अभ्यारण्य बना है कर्माझिरी। कर्माझिरी मध्य प्रदेश को एक नया अभ्यारण्य मिल गया है। राज्य शासन द्वारा प्रसिद्ध पेंच टाइगर रिजर्व के सीमावर्ती वन क्षेत्र को शामिल करते हुए नवीन कर्माझिरी अभ्यारण्य का गठन किया गया है। नवगठित कर्माझिरी अभ्यारण्य में सिवनी जिले के चौदह सौ दस दशमलव चार दो जीरो हेक्टेयर वन क्षेत्र को शामिल किया गया है। वर्तमान में 24 से अधिक अभ्यारण्य मध्य प्रदेश में है।
तो ये एक नया अभ्यारण्य बन के सामने आया है, तो आप इसको याद रखें, क्योंकि जो भी नया अभ्यारण्य बनेगा, न्यू अभ्यारण्य जो भी होगा, तो उनसे क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है, जो भी न्यू अभ्यारण्य बनते हैं। तो ये कर्माझिरी अभ्यारण्य आप याद रखें कि कर्माझिरी अभ्यारण्य, इसको सबसे पहले तो ये देख ले कि ये कहाँ पे है, तो ये सिवनी जिले में है। अब ऐसा क्वेश्चन भी बन सकता है कि ये किस उससे लगा हुआ है, किसकी सीमावर्ती है, तो ये टाइगर रिजर्व कौन सा है, पेंच टाइगर रिजर्व के सीमावर्ती इलाकों में है। तो पेंच टाइगर रिजर्व होगा, पेंच के सीमावर्ती इलाकों में ये कर्माझिरी अभ्यारण्य है। तो ये इंपॉर्टेंट होगा। इसका क्षेत्रफल कितना है, चौदह सौ दस दशमलव चार दो, ये इसका हेक्टेयर इसका क्षेत्रफल है। तो वर्तमान में कितने अभ्यारण्य हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि वर्तमान में टोटल कितने अभ्यारण्य हो गए, ये चौबीस अभ्यारण्य है वर्तमान में। आगे देखते हैं, राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड को बेस्ट एम्प्लॉयर ब्रांड अवार्ड मिला है। तो ये हाल ही में मध्य प्रदेश राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड ने भोपाल को बेस्ट एम्प्लॉयर ब्रांड अवार्ड 2022 से पुरस्कृत किया है। बोर्ड ने पिछले वर्षों में नई योजना के उत्कृष्ट क्रियान्वयन, पारदर्शी प्रशासन एवं हितग्राही सेवाओं में सबसे उच्च स्थान बनाया है। शिक्षा बोर्ड को वर्ष 2022 में आईएसओ प्रमाण पत्र भी मिल चुका है। तो जो ये राज्य मुक्त स्कूल शिक्षा बोर्ड है तो इसको आईएसओ प्रमाण पत्र भी मिला है। कब मिला है? 2022 में, और इसे बेस्ट एम्प्लॉयर ब्रांड अवार्ड का भी मिल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी ये हमारी ये जो करेंट अफेयर्स की क्लास थी ये समाप्त होती है। अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे की जो भी क्लास होगी तो उसमें हम आ, कम से कम हम जो टोटल क्लास होगी वो छः क्लास है ये करेंट अफेयर्स पे बनाए जा रहे हैं। ये पिछले कितने, पिछले छः महीने के करेंट अफेयर्स है, छः सिक्स मंथ के करेंट अफेयर्स हैं ये, इनके बारे में हम चर्चा करेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं आगे की क्लास में, तब तक के लिए thank you.